हुआ फ्रेंद्स दिस लामिज और वेलकम तो न्यू विडियो वेलकम तो तिक कार एकाड़मी पावाट बाइस और आज जो जो टॉपिक है यह टॉपिक जो है हमारे आटोमोटिव इंडॉस्ट्री में रेलेटेवली न्यू है अलग यह अब आई लो को कि जैसे जैसे हमारी काड़िया कॉंप्लेक्स होती जा रही है हमारी काड़िया जब कॉंप्लेक्स होती जा रही है तो जाहर सी बात है कि जो हमारी एंजिन साइज है वह छोटे होते जा रहे हैं वहली गैलरी छोटी होती जा रही है यह पूलेंड गैलरी छोटी होती जा रही है हमारे जो थर्म करें लीन बंट टेक्नालोजी पे अब इस सब में वन सींग कॉमन जो आता है वो यह हो रहा है कि जो हमारे एंजिन जो पहले थे और क्योंकि हमारे electronic modules बढ़ते हैं जो electrical loads हैं बहुत ज्यादा है जो एंजिन के यह नो जो प्रेशर्स हैं गो ज्यादा है और गालरी के प्रेशर ब्रेक्स के प्रेशर्स यह नो कुछ भी हमारा जो भी यह चीज़ें तीन तरीके से मतलब हमारे को एफेक्ट कर रही है कि जो ही और फिट को हम कैसे मेशर करेंगे आग तक हमारे पास कोई तरीका नहीं था ही तो मेंड आप लोगा जोई अन्जट पूल इंपरेशर सेंसर इसके ऊपर इंटेक एंपरेशर सेंसर यह दुनिया जानके सेंसर से हम लोग हम है युनौ डिपेंडेंट थे लेकिन आप क्या है यह जो निया टेक्नालोजी जिसको हम थर्माल इमेजिंग बोलते हैं तर्मल इमेजिंग में इसने पूरा एक दुनिया कोल के रख दी है कि आपकी जो डाइग्नोसिस है वो एक बहुत ही कारगर लेवल पे होती है कि जहां पर भी आपका करण्ट फ्लोव होगा कि उसका नेट रजलत है आपकी हीट जोड़ेट होगी तो आप यह तर्माल इमेजर है यह किन के लिए काम आएगा जो एलेक्रीशन है जो भी है जो इसी एप रिपैरर करते हैं जो भी करते हैं आपका प्रेशर के साथ हम को प्ले करते हैं जितने भी हम मेकानिक्स है है जो टिए एक चीज के साथ दूसरी रगड़ेगी हीट से ड्रेट को अगया मैंक्यानिक्स तेखनीशन है अग क्वी काँशी जाए चीज है जिसमेर नहीं है आपका यह जो अगर टायर लगा हुपा है तो टायर अएट होरा है हो रही है कि नहीं हो रही है और एर कंडिशनिंग में कंडेंसर में जो जा रही है वह जो रेफ्रिजेंट है वह कितना गरम है और किदर वह हीट पॉकेट्स होना रहा है तो इस तेक्नलोजी पे थैंक्फुली हम लोगों के पास थिंक टूल में यह थर्मा लिमेजर है मैं इसको अभी हुक अप कर रहा हूं और उसके बाद वी विल डू इन दिकार कि मैं आपको दिखा दूंगा आपके पास अगर लाइट है तो भी यहां से यह कनेक्ट हो जाएगा यह आपको छोटी भी लाइट आए ओन हो गई और जाकर गाड़ी पर चलते है हम गया है मॉड्यूल पर थर्मल इमिजर क्लिक हो गया लेट्स क्लिक दिस ओन अब फ्रेंट यह देखो यह यह मैं इस पॉर्शन को ले रहा हूं और मैं इस फ्यू बोक्स को ले रहा हूं मैं यह बैटरी टर्मिनल इस लूंगा अब यह देखो कि मैंने यहां पे यह लिया है अगर मैं इसको देख रहा हूं यहां मेरा हाथ है यह देखो यहां पे कोई हीट ऐसी नहीं है लेकिन यहां पे जैसे जैसे मैं यहां जाता हूं सो यह देखो यह मेरा हाथ आप देख रहे है इसके पीछे यह गरम है अब इसको मैं आइवाट तो सी कि यह यह मेरा इंजन क्या कर रहा है स्टार्ट कर यहां जहां जहां गरमी है वहाँ यह देखो ओके यह 142.9 फारनाइट 143 अब यहां पे देखते हैं लेट लुक अट दिस यूब बॉक्स तरह देखते हैं यह देखो यहां पे मैं जा रहा हूं यह देखो यह देखो यह कूलेंट की ओवरफ्लो पाईप है यहां आ रही है यह मेरे बैटरी के टर्मिनल है यह देखो यह दोनों जहबे जहबे गाड़ी गरम होगी यह देखो वो मेरी वायर दें पीछे यह देखो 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 यह द अगर मेरे को तोड़ा दूर से भी इमेज लेना है यह देखो लोकेट दी हीट इधर यह हमारे एगवार फाइड ने जा रहे है यह देखो यह देखो यहार मेरा कंडेंसर अवी अउन करियो यह देखो इमेजटली अवी अउन किया यह देखो एवी बांद कार यह देखो आप देख सकते हो जो रेफ्रेजेंट है वो कंडेंसर में कैसे मूग कर रहा है इसी कोई चीव में है माई फ्रेंड जो चीव हम लोग थर्मल इमेजर से अगर हम ध्यान से अपना फोकस करते हैं यह देखो यह मेरे कूलेंट का ढक्का ना है किये रहा रेडियेटर का यह देखो यह रही पाइप और यह रही मेरी वाइरिंग अब यह और गरम हो रही है जाहर शी बात है इलेक्ट्रिकल लोड है और यह देखो लोक यह देखो तो ओलन ओल कहने का मतलब यह है अगरेट करा हम आए बंद कर दे काड़ी कि जैसे जैसे हम अपने डाइग्नोस्टिक्स को बेतर करना चाहते है तो हम लोग को टूल में जायर सी बात है वो टूल नहीं छुडने पड़ेंगे जो तूल हमारे डाइग्नोसिस में मदद करते हैं आप यह जैसे मैंने आपको बोला कि यह लाइफ चेंजिंग तूल है आपको कल मैंने आपपो स्मोक मेशिन के बारे में बताया था स्मोक मेशिन कैले क्या है कैully मेरे को उसका मिनरल यॉयलए कहना आप टो मिनरल यॉयल लेकि Τुमोरो स्पाइल शू levar वीडियो कि आपको स्मॉक मेशिन के उपर एडिमंस्ट्रेट करते बह दिखाऊंगा यह यह 3- Avec टीन सिलेंडर की गाड़ी उप चार सिलेंडर की गाड़ी और यह जो मश्यदी है यह V6 है I will show you which we expect of doing that तो आज का क्योंकि आज दिवाली है इंसिदेंटली हापी दिवाली टू आपके घर में शको और आपको तरक्की मिले काम्याभी मिले बरकत मिले तो तो आई डूंट वांट टू के बारे में मैं कुछ बोलना नहीं चाहा हूँ लेकिन ओवर पेरोड आफ टाइम आने वाले टाइम में जितने भी हमारे प्रतिध्वन्दी हैं मेंज हमारे कंपेड़ने और जो वो अपने आपको बोलते हैं कि उनका जो टूल है वो इतना अबाजी एक्चेंजाओस प्रंश मर्शी करें मैं दूद का गूर पानी का पानी जब हम टूल लेते हैं और वो टूल हमारे को कितना अपग्रेड़ेबल है और वो आगे हमारे लिए फ्यूचरिस्टिक कितना है वो हमें देखना है और इंस्टन्स मास्टर जैसे टूल में मैंने आपको थर्मल डाइनमिक्स दिखा दिये थर्मल इमेजिंग वीडियो स्कोप में आपको दिखा दूंगा बैटरी टेस् सोचो और is it worth the money आपको कुछ free में कुछ यह दे दो वो ले लो is it worth it so think on this दिवाली की अगला साल दिवाली के बाद हम लोग जब कोई भी decision लें टूल्स के लिए तो वो क्या सोच समझ के लिए so till we meet again this is Amit Ahuja signing of take care बाए